हेलो एवरीवन, मैं एक स्वतंत्रता सेनानी vyomesh chandra banerjee के बारे में दस पंक्तियाँ बताने वाली हूँ। vyomesh chandra banerjee का जन्म 29 दिसंबर 1842 को कोलकाता में हुआ था। बनर्जी ने ओरिएंटल सेमिनरी और हिंदू स्कूल में अध्ययन किया। उनका करियर अठारह में शुरू हुआ। उनका विवाह हेमांगिनी मोतीलाल से हुआ। वह एक सह संस्थापक और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। वह एक स्थायी वकील के रूप में कार्य करने वाले पहले भारतीय थे। व्योमेश बनर्जी अंग्रेजी चाल ढाल के इतने कट्टर अनुयायी थे, लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी हृदय से वे सच्चे भारतीय थे। उनका दूसरा प्रचलित एवं hindi नाम उमेश चंद्र बनर्जी था। कांग्रेस के 133 वर्ष के इतिहास में सबसे युवा अध्यक्ष बनर्जी थे। 1901 में वह कलकत्ता बार से सेवानिवृत्त हुए। 1902 में वे इंग्लैंड जाकर बस गए। 21 जुलाई 1906 को बासठ वर्ष की आयु में बनर्जी का लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया। ये थे इनके बारे में दस पंक्तियाँ। ऐसी ही एजुकेशनल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you.